देखिए, जिस तरीके से राजनीतिक दुर्भावनाओं से प्रेरित होकर के भाजपा सरकार उनके पीछे शुरू से लेकर के आज तक पड़ी हुई है और उत्पीड़नात्मक कार्रवाई जिस घटिया मानसिकता के साथ उनके साथ की जा रही है, स्वाभाविक रूप से उनके जान का खतरा है। इसके पहले भी सरकार ने अभी अभी कुछ दिन पहले उनकी सुरक्षा भी हटाई थी और अब परिवार के तीन सदस्यों को तीन जिलों में अलग अलग करके कल उन्हें ले जाया गया है। उनकी आशंका निर्मूल नहीं है। कभी भी उन पर इस तरीके से बदले की भावना से कातिलाना हमला करवाया जा सकता है, एनकाउंटर भी किया जा सकता है। इसलिए मैं तो यही कहूँगा कि जिस तरीके से भाजपा सरकार लोकतांत्रिक मूल्यों और लोकतंत्र की हत्या कर रही है, उसका एक जीता जागता नमूना श्री आजम खान जी के साथ देखने को मिल रहा है। देखिए, न्यायपालिका का हम सम्मान करते हैं, न्यायपालिका के निर्णय का स्वागत भी करते हैं, लेकिन जिस तरीके से सरकार राजनीतिक दुर्भावना से प्रेरित होकर के लगातार उन पर जुल्म जाति अत्याचार का कहर बरपा कर रही है, ये कतई उचित नहीं है। यह लोकतंत्र को कुचलने और लोकतांत्रिक मूल्यों की हत्या के सिवाय कुछ नहीं है। आजम खां कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है। पहले उनको मुर्गी चोरी, बकरी चोरी, भैंस चोरी में जेल भेजा गया, सत्ताईस महीने जेल रहे, अपराध ही उन पर नहीं तय हो पाया और फिर से अब दोबारा उनको जेल भेजा गया है। तो ये सरकार की घटिया सोच है। हम समझते हैं सरकार ने उनको सजा, न्यायपालिका ने उनको सजा दी है ना, लेकिन उत्पीड़नात्मक कार्रवाई तो सरकार कर रही है। जब एक जेल में थे तो परिवार के ही तीन सदस्यों को तीन अलग जेलों में भेजने का औचित्य क्या है? यही उत्पीड़न कार्रवाई है। जबकि आजम खान जी कई बार उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट में वरिष्ठ मंत्री रहे, नेता विरोधी दल भी रहे, लोकसभा राज्यसभा में सांसद भी रहे, उनकी पत्नी भी लोकसभा में रही और विधायक भी रही, उनका बेटा भी विधायक है रहा है। तो स्वाभाविक रूप से सब जनप्रतिनिधि भी रहे हैं, कोई हिस्ट्री सीट अपराधी नहीं थे। ये राजनीतिक दुर्भावना नहीं तो और क्या है? देखिए, चूंकि न्यायपालिका के आदेश के खिलाफ तो आंदोलन होता नहीं। हाँ, इतना जरूर है कि उत्पीड़नात्मक उत्पीड़नात्मक कार्रवाई जो सरकार द्वारा की जा रही है उसके खिलाफ पार्टी इस पर निर्णय सकारात्मक लेगी। अब चूंकि इंडिया गठबंधन बन चुका है, तो सभी राजनीतिक पार्टी के कार्यकर्ता अपने अपने पार्टी के नेता को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। ये एक स्वाभाविक सी बात है, इसको अन्यथा किसी और से नहीं जोड़ना चाहिए। लेकिन जैसा कि हमारे इंडिया के सभी नेताओं ने आपस में इस बात को सार्वजनिक रूप से कह दिया है कि पहले हम गठबंधन की सरकार बनाएंगे, कौन प्रधानमंत्री होगा हम सभी मिलजुल करके आपस में तय कर लेंगे। इसलिए पहले पार्लियामेंट चुनाव हो, इंडिया गठबंधन का बहुमत आए तो प्रधानमंत्री तय कर लिया जाएगा, जैसा कि पहले भी जनता पार्टी और जनता दल के दौर में हुआ था। वहां भी पहले नेता नहीं तय था, बाद में ही नेता तय हुआ और सब कुछ अच्छा रहा। भाई जो जितने भी गठबंधन पार्टी गठबंधन में पार्टियां हैं वो सभी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष तो अपने आप में दावेदार है ही, लेकिन अब किसी एक पार्टी की सरकार नहीं बनने जा रही है, अब विपक्षी पार्टियों के गठबंधन इंडिया की सरकार बनने जा रही है। तो स्वाभाविक रूप से सभी पार्टी के नेता मिलजुल करके प्रधानमंत्री कौन बनेगा इसको भी तय कर लेंगे।